दोस्तों अगर आप सोचते हैं कि खुबसूरत होने का मतलब सुन्दर दिखना, गोरा होना या पिर अच्छे बाल और फिगर होना है तो आप गलत हैं क्योंकि आज के दौर में खुबसूरती का मतलब confidence और attitude को माना जाता है इसलिए आज की वीडियो में हम आपको साथ ऐसी खुबसूरत लड़कियों के बारें बताएंगे जिन्नोंने अपनी कमजोरियों को अपना सबसे बड़ा हत्यार बना कर दुनिया को बता दिया है कि वो जैसी हैं, वो सबसे खुबसूरत हैं हमारी आज की लिस्ट में दुनिया की साथ ऐसी महिलाएं शामिल हैं, जिनके बारे में आप पहले नहीं जानते होंगे, तो वीडियो को अंते तक जरूर देखेगा नमबर साथ, कोडिया डियोप, 25 साल की कोडिया डियोप का तालुक सेनेगल कंट्री से है, इसे मैलनिन गौड़ेस के नाम से भी जाना जाता है आपकी जानकारी के लिए बता देखे कोडिया डियोप की सिकन इतनी डार्क है, कि बच्पन में सब इन्हें चुडाते थे और उनका मजाग बनाते थे कोडिया का कहना है कि आज भी लोग उन्हें डार्की बुलाते हैं, जिसका अर्थ है Daughter of the Night and Mother of the Stars, वो कहती है कि वो लोगों के बातों का बुरा कभी नहीं मानती कोडिया कहती है कि उन्हें अच्छा लगता है कि उनके इस डार्कनेस की वज़े से लोग उनको पहचानते हैं, लोग उनके और अट्रेक्ट होते हैं और यही चीज उनके फेमस होने की वज़ा है आपके जानकारे के लिए बता दे कि कोडिया ने 17 साल के उमर में मौडलिंग शुरू की थी और आज उनके फैन फॉलोविंग का कोई तोड नहीं है उनके इस्टेग्राम अकाउंट पर आज मिलियंस में फॉलूवर्स हैं इतना ही नहीं फैशन के दुनिया में खोडिया का काफी जाद नाम है इनका शुमार दुनिया की खुबसूरत और मशूर लड़कियों के लिस्ट में आता है नमबर चैंग हर नाम कौर हर नाम कौर भारत से तालुक रखती हैं लेकिन वो इंग्लेंड में रहती हैं 31 साल की हर नाम दुनिया की सबसे एक कम उम्र घनी दाड़ी होने वाली लड़की होने की वज़े से जानी जाती है और इनका नाम गिनियस बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है वदादे की हॉर्मोंस इन बैलन्स की वज़े से हर नाम की चहरे और जिस्म पर 12 साल की उम्र से ही मर्दों की तरह बाल उगना शुरू हो गए थी हालकि हर नाम ने इन बालों से छुटकारा पाने के लिए बहुत ही कोशिश की लेकिन उसकी सारी कोशिशे नाकाम्याब रहे शुरूआत में लोगों के मजाग उडाने के वज़े से हर नाम ने खुदकुशी की भी कोशिश की थी लेकिन अंत में हर नाम ने अपने जीवन की इस करवी सच्चाई को अपना लिया और उसे अपनी पहचान बनाकर मॉडलिंग के दुनिया में कदम रखा 2016 में फैशन इंडस्ट्री में श्तनसनी मच गई जब हर नाम कौर ने लंडन फैशन वीक में रैंप पर कैट वॉक की तब उन्हें बहुत पसंद किया गया जिसकी वज़े से आज ये दुनिया की एक बहुती फेमस मॉडल है दोस्तो अगर आप रेगुलर सोशल मीडिया यूजर हैं तो आप अलेक्जेंडरा सियंग नाम से बहुती अच्छी तरह से वाकिफ होंगी ये बच्ची इस दुनिया में मौजूद किसी भी लड़कियों से बहुती ज़ादा अलग है आपको जानकर हैरानी होगी कि केवल पांस साल की उम्र में एक्स्ट्रा एक्टिव हॉर्मोंस होने की वज़े से ये बच्ची अपने उम्र से पहले ही जवान होने लगी थी और एक महिला की तरह दिखने लगी थी अलेक्जेंडरा सियंग की उम्र इस वक्त 17 साल की है लेकिन चहरे से देखने पर ये 20 से 21 साल की लगती है और वही बडी वाइस वो 22 से 25 साल की लगती है एलेक्जेंडरा का कहना है कि शिरु शिरु में उन्हें उनकी बडी पसंद नहीं थी लोगों के सामने उन्हें जाने में शर महसूस होती थी लेकिन जैसे जैसे वक्त बदला उन्हें अपनी बडी से प्यार हो गया प्योंकि उनको उनकी बॉडी की वज़े से ही दुनिया भर में शहरत मिली है अलेक्जेंडरा क्लास 12 की स्टुडेंट है लेकिन इस बच्ची की फैन फॉलोविंग बहुत बड़ी है इनके इंस्टाग्राम पर मिलियंस फॉलोवर्स है और वो एक बहुत बड़ी सोशल मिडिया स्टार भी है 25 साल के स्लिक वुड्स एक अमेरिकन मॉडल और एक्टरस है जो अपने गंजे सर, दांतों के बीच गैब और टैटू के वज़े से फेमस है ये सोशल मिडिया पर इतनी फेमस है कि इनका नाम इंस्टा गर्ल के नाम से भी जाना जाता है इनकी इस अजीब से लुग के वज़े से बच्पन से ही उनका मजाग बनाय जाता था गरीब खांदान से होने की वज़े से स्लिक वूट्स ने अपने जीवन में बहुत सारे अप्स और डांस देखे लेकिन कभी भी हालाज से हार नहीं मानी अपनी कमजोरी को ताकत बनाते हुए स्लिक ने अपने confidence अजीवों करीब लुक और attitude की वज़े से आज ये दुनिया की मशूर मॉडल बन गई है आपको जानकर हैरानी होगी स्लिक वूट्स के साथ काम करने के लिए दुनिया के मशूर ब्रैंड्स को लाइन में लगना पड़ता है आपने इस लिस्ट में दुनिया की सबसे काली मॉडल को तो देख लिया हुगा अब इन से मिलिए दुनिया की सबसे गोरी मॉडल से जिनका नाम है नास्टिया जितकोवा, 24 साल की नास्टिया, रश्या की अलबीनो मॉडल है बता दे कि अलबीनो उन लोगों को बोला जाता है जो पूरे सफेद रंके होते हैं माना जाता है कि ये वो लोग होते हैं जो सफेद रंग के मालिक होते हैं जिनके शरीर से लेकर बालों तक के रंग सफेद होते हैं लेकिन अलबीनो लोगों की आँखों का रंग बाकियों से अलग होता है जो बहुत कमजोर होती हैं और हर समय फटफडाती रहती हैं ऐसे लोग धूप में ठीक से देख नहीं पाती लेकिन फिर भी इन सब के बाव जो नैस्टिया ने कभी हार नहीं मानी और आज दुनिया की एक successful model ये है नैस्टिया की demand ad agency of model में काफी जादा है जिसके वज़े से वो काफी जादा busy रहती है वो कई सारे ads में modeling कर चुकी है नमबर दू विनी हारलो 26 साल की विनी हारलो का तालुक Canada से है विनी चार साल की उम्र से skin disease विटी लीगों की शिकार है इनके चेहरे और पूरी बाडी में वस सफेद रंग के patches हैं विनी का कहना है कि खुबसूरती देखने वाली की निगा में होती है हमें दूसरों की राय की बजाए अपनी बाडी के बारे में खुद ही राय लेनी चाहिए विनी को स्कूल और कॉलेज में हमेशा मजाग का निशाना बनाय जाता था लेकिन फिर भी उन्होंने कभी लोगों की बातों पर ध्यान नहीं दिया वो यही सोच को लेकर आगे बढ़ती गई और आज उनका चैरा फैशन के दुनिया में एक बहुत ही एहम चैरे की हैसियत रखता है और इनका शुमार कैनेडा के टॉप मॉडल्स में होता है 14 साल के सुनैना तिपट से हैं लेकिन वो अभी यूके में रहती है सुनैना की खूबसूरती ने मॉडलिंग के दुनिया को हिला कर रख दिया है सुनैना को देखकर आपको ऐसा लगेगा कि जैसे वो इस दुनिया की है ही नहीं इस लड़की की आखें होट नाक और यहां तक की चैरे के बनावट भी आम लड़कियों से बेहत हट कर है सुनैना की हाइड भी पाँच-पाँच है जो की नॉर्मन मॉडल्स के मुकाबले एक कम है लेकिन फिर भी इन सब के बावजुद सुनैना की अजीबो गरी बनावट ने उन्हें मॉडलिंग के करियर में एक भूब आगे बढ़ाया है और मॉडलिंग एजनसियों को अपनी और आकरशित किया है आपको जानकर हैना नहीं होगी कि सुनैना की मांग मॉडलिंग के दुनिया में किसी भी मॉडल के मुताबिक कई जादा है उनके इंस्टरग्राम पर काफी जादा फॉलोवर्स है लोगों का कहना है कि सुनैना अवतार मूवी की केरक्टर की तरह दिखती हैं तो दोस्तों ये थे दुनिया की साथ खुबसूरत महिलाएं जो आथ दुनिया भर में काफी जादा फेमस हैं इनमें से आपको कौन सी मॉडल सबसे अच्छी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले हो और ऐसी अमेजिंग वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलेगा और बेल आइकन जरूर दबाए ताकि हम आप तक जल्द से जल्द पहुन सकें शक्रिया